आज हम एक लिविंग राइटर को डिस्कस करने वाले हैं, Hanif Kureishi. Welcome back to my YouTube channel world literature. आज हम इनकी लाइफ और इनके जो मेजर वर्क्स हैं उनको डिस्कस करेंगे, क्योंकि जब भी हम लोग कोई नॉवल, कोई ड्रामा, कोई पोइट्री की चीज़ पढ़ते हैं तो उससे पहले अगर राइटर का की biography को हम लोग पढ़ लें तो हमें हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है वो और ईजी हो जाती है किसी भी पीस ऑफ literature को अंडरस्टैंड करने में। तो अपना लेक्चर जो है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोग hanif kureishi की बात करें तो ब्रिटिश प्ले राइट थे, हैं, बल्कि थे नहीं हैं, क्योंकि इनकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 1954 है। 1954 में इनकी बर्थ हुई थी और अब इनकी एज है 68 ईयर्स। तो इस हवाले से ब्रिटिश प्ले राइट हैं, screenwriter हैं, filmmaker हैं and novelist of South Asian and English descent. इतना कुछ इन्होंने लिखा है। उसके साथ साथ 2008 में दी टाइम्स ने इनको hanif, hanif kureishi को 50 ग्रेटेस्ट ब्रिटिश राइटर्स सिंस 1945 की लिस्ट में शामिल किया था। उसके बाद इनके जो फादर थे वो पाकिस्तानी थे और इनकी जो मदर थी वो english राइटर्स, english कम्युनिटी से बिलोंग करती थी। उसके बाद hanif kureishi के अगर करियर की बात की जाए तो इन्होंने अपना जो करियर है वो 1970 में स्टार्ट किया एज अ पोर्नोग्राफी राइटर और इन्होंने बहुत से जो प्लेज भी लिखे हैम्पस्टेड थिएटर के लिए। फर्दर अगर हम इनकी राइटिंग्स की बात करें, 1970 में करियर का आगाज़ करने के बाद इन्होंने माय ब्यूटीफुल लॉन्ड्रेट लिखा जो कि 1985 में पब्लिश हुआ था। ये जो इनका वर्क है ये एक गाय के लिए इन्होंने लिखा था जो कि पाकिस्तानी ब्रिटिश बॉय है और वो ग्रो अप करता है london में इन 1980s। तो उसकी जो लाइफ है उसको इन्होंने इस वर्क के अंदर डिस्कस किया है। अब बात करते हैं screenplay writer. As a screenplay writer इन्होंने रेशियल डिस्क्रिमिनेशन को फेस किया बिकॉज इनके फादर जो थे वो पाकिस्तानी थे और इनकी जो मदर थी वो english थी, तो इस वजह से रेशियल डिस्क्रिमिनेशन तो होना था। तो ऑब्वियसली एक आइडेंटिटी क्राइसिस का एलिमेंट भी था इनकी पर्सनालिटी में। स्क्रीन इन्होंने प्ले जो लिखे उनका खुद का एक्सपीरियंस था रेशियल डिस्क्रिमिनेशन का एज अ पाकिस्तानी स्टूडेंट। इनके सिर्फ ये पाकिस्तानी स्टूडेंट थे स्कूल में, क्योंकि london में वहाँ पे जब रह रहे थे उस टाइम पे इन्होंने वहाँ पे जब एजुकेशन हासिल की तो उस वजह से इनको न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क सिटी से film critics best screen award मिला। साथ ही साथ इनको अकेडमी नॉमिनेशन में बेस्ट ओरिजिनल स्क्रीन प्ले का अवार्ड भी जो है वो इसको इनको मिला था। इनका एक नॉवल है हिज इंटीमेसी 1998 में जो कि पब्लिश हुआ था। 1998 में इन्होंने इसको पब्लिश करवाया और ये स्टोरी है एक फादर की, एक हस्बैंड की, जो कि अपने दो बेटों और अपनी वाइफ को छोड़ देता है। छोड़ता क्यों है कि उसकी वाइफ की तरफ से इमोशनल जो उसको रिजेक्शन मिलती है, उसके बाद वो उनको छोड़ के चला जाता है। काफ़ी दफ़ा ये भी कहा जाता है कि शायद ये इनका ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल था, इनके ऊपर इस चीज़ के एलिगेशंस लगाए जाते हैं, बट इन्होंने ऐसे प्लेस भी लिखे हैं जिसमें सेक्सुअल सीन्स बहुत ज़्यादा होते थे, तो इनकी जो बोल्ड राइटिंग है वो भी है। साथ ही साथ एक फेमस राइटर हैं, इनका जो हम लोग वर्क है नेक्स्ट वीडियो में वो डिस्कस करने वाले हैं, इसीलिए आज हम इनके राइटर को डिस्कस कर रहे हैं। माय ब्यूटीफुल लॉन्ड्रेट इस वर्क को जो कि 1985 में पब्लिश हुआ था, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे, इसमें क्या स्टोरी है उसको भी डिस्कस करेंगे। ये थी इनकी बायोग्राफी। किसी भी राइटर की बायोग्राफी को डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ताकि एटलीस्ट हम जब उनका वर्क पढ़ें, नॉवल पढ़ें, ड्रामा पढ़ें या पोइट्री पढ़ें, तो हम उनको एट पढ़ने के बाद जो हमारी अंडरस्टैंडिंग होगी या फिर जो उनका पीस ऑफ लिटरेचर हम लोग पढ़ते हैं उसको अप्रिशिएट कर सकें। तो एटलीस्ट आपको biography from MCQs point of view से भी जो है उनकी पढ़नी चाहिए और राइटर को जानना भी चाहिए कि राइटर थे कौन, उन्होंने ये वर्क क्यों लिखा, किन सर्कमस्टांसेस में है, ऑटोबायोग्राफिकल है या फिर वैसे एक नॉर्मल सोसाइटल कोई इशू है जिसको राइटर ने इस नॉवल या ड्रामा में डिस्कस किया है। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.